नमस्कार आप सभी को दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम 19 दिसंबर की जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर की न्यूज़ हैं वो सारी की सारी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए चलते हैं आज की सबसे पहली न्यूज़ की तरफ। आज की सबसे पहली न्यूज़ है वो है कि हरियाणा सरकार ने एक शिक्षा सेतु नामक मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है। यह ऐप छात्रों की सहायता के लिए लॉन्च किया गया है। ठीक है, ये जो शिक्षा सेतु ऐप है ये छात्रों के लिए किया गया है। इस ऐप की सहायता से राज्य के शिक्षा विभाग तथा कॉलेज प्रशासन में भी पारदर्शिता आएगी। इसके अलावा छात्रों, उनके अभिभावकों, अध्यापकों तथा प्रशासन के बीच कनेक्टिविटी भी बेहतर रहेगी। तो बहुत सारे फंक्शन हो सकते हैं इसके ट्रांसपेरेंसी के लिए। ठीक है, और ये जो ऐप है लॉन्च किया गया है हरियाणा सरकार ने, जिसका नाम है, आप याद रखेंगे, शिक्षा सेतु। अगली न्यूज़ है अस्मा जहाँगीर, जिनको मरने के बाद संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ठीक है, तो इनका नाम है अस्मा जहाँगीर, इनको मरणोपरांत संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। वे इस पुरस्कार को जीतने वाले चौथे पाकिस्तानी नागरिक हैं। ठीक है, चौथे पाकिस्तानी नागरिक हैं ये अस्मा जहाँगीर। इससे पहले बेगम राणा लियाकत खान जिन्होंने जीता था 1978 में, उसके बाद बेनजीर भुट्टो ने 2008 में जीता है ये। उसके बाद में जो मलाला यूसुफ ही हैं, इन्होंने जीता है 2013 में। ठीक है, इनको भी संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार से सम्मानित किया जा चुका है। और चौथे हैं वे हैं अस्मा जहाँगीर। अब थोड़ा सा इसकी बात कर लेते हैं कि जो संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार पुरस्कार है इसकी घोषणा संयुक्त राष्ट्र महासभा ने की थी और ये इसकी स्थापना की गई थी 1966 यानी 1966 में। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र महासभा ने संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार पुरस्कार की जो स्थापना है वो की थी 1966 में। अगली जो न्यूज़ है वो है हरियाणा के झज्जर में खोला गया राष्ट्रीय कैंसर संस्थान। तो राष्ट्रीय कैंसर संस्थान को खोला गया है हरियाणा के झज्जर में। भारत का सबसे बड़ा कैंसर संस्थान राष्ट्रीय कैंसर संस्थान 18 दिसंबर 2018 को हरियाणा के झज्जर में खोला गया। आधिकारिक रूप से इस संस्थान का जो उद्घाटन है वो 2019 जनवरी में किया जाएगा। राष्ट्रीय कैंसर संस्थान की जो स्थापना है वो दिल्ली के एम्स के प्रोजेक्ट के तहत की गई है। इसकी स्थापना दिल्ली एम्स में institute of Rotary cancer hospital के जो प्रमुख हैं जिनका नाम है डॉक्टर GK रथ, वो इस राष्ट्रीय कैंसर संस्थान है इसके प्रमुख होंगे। ठीक है, तो इस राष्ट्रीय कैंसर संस्थान की स्थापना की गई है हरियाणा के झज्जर में और इसके जो प्रमुख होंगे वो होंगे डॉक्टर GK रथ। ठीक है, ये आप याद रखेंगे। अब चलते हैं अगली न्यूज़ की तरफ। विश्व आर्थिक फोरम के लिए लिंग भेद सूचकांक, इसमें भारत को 108वां स्थान प्राप्त हुआ है। ठीक है, लिंग भेद सूचकांक में भारत को विश्व आर्थिक फोरम के द्वारा ये जारी किया गया था, जारी किया जाता है। इसका नाम है लिंग भेद सूचकांक। भारत को इसमें 108वां स्थान प्राप्त हुआ है। ठीक है, ये 2018 में 108वां प्राप्त हुआ है और 2017 में भी उसका यही स्थान था, 108वां। इस रिपोर्ट को प्रतिवर्ष विश्व आर्थिक फोरम द्वारा 2006 से प्रकाशित किया जा रहा है। जो लिंग भेद सूचकांक है इसको विश्व आर्थिक फोरम के द्वारा प्रकाशित किया जाता है और ये इसकी शुरुआत हुई थी 2006 में। लिंग भेद सूचकांक के द्वारा चार मुख्यों पर बिंदुओं पर यह जारी किया जाता है। सबसे पहला है आर्थिक अवसर, राजनीतिक सशक्तिकरण, शिक्षा प्राप्ति तथा स्वास्थ्य में लिंग समानता को मापा जाता है। ये सारे चार बिंदु हैं जिसमें लिंग भेद सूचकांक के अंतर्गत इनको मापा जाता है। इस वर्ष लिंग भेद सूचकांक में आइसलैंड लगातार 10वीं बार पहले स्थान पर है। ठीक है, ये यूरोपियन कंट्री है सारी। आइसलैंड, जबकि नॉर्वे दूसरा स्थान है, स्वीडन को तीसरा स्थान है तथा फिनलैंड को चौथा स्थान है। ठीक है, अब ये याद रखेंगे जो लिंग भेद सूचकांक 2018 है उसमें भारत का जो स्थान है वो 108वां है। 2017 में भी उसका यही स्थान था और इस बार जो 10 साल से यानी 10वीं बार लगातार जो विश्व लिंग भेद सूचकांक है उसमें आइसलैंड को लगातार पहला स्थान प्राप्त हुआ है। ठीक है, अब चलते हैं अगली न्यूज़ की तरफ। 19 दिसंबर को प्रतिवर्ष गोवा मुक्ति दिवस मनाया जाता है। ठीक है, तो सारे इसके बारे में सारा कुछ जानेंगे, इसकी पृष्ठभूमि जानेंगे, इसकी पूरी हिस्ट्री जानेंगे। ठीक है, तो 19 दिसंबर को गोवा मुक्ति दिवस के रूप में मनाया जाता है। गोवा को पुर्तगाली शासन से 19 दिसंबर 1961 को मुक्त किया गया था। ठीक है, तो जो गोवा है वो पुर्तगालियों के शासन में था, उसको मुक्त किया गया था 19 दिसंबर 1961 में। इसकी पृष्ठभूमि जान लेते हैं। पुर्तगाली भारत में 1510 में आए थे। उन्होंने पश्चिमी तट के कई क्षेत्रों में अपना आधिपत्य स्थापित किया। 19वीं शताब्दी के अंत तक पुर्तगालियों ने गोवा, दमनदीप, दादर नागर हवेली और अजेंदिया द्वीप पर कब्जा कर लिया था। भारत की जो स्वतंत्रता के बाद तत्कालीन सरकार ने गोवा को भारत में शामिल करने के लिए पुर्तगालों से बातचीत करने का वो मार्ग चुना। वो चाहते थे कि पुर्तगालियों से बातचीत हो और उसके अंतर्गत ये जो गोवा और दमनदीप ये हैं जो भारत में शामिल हों, लेकिन उसका कोई सफल नहीं हो सका, बातचीत से कोई इसका कोई समाधान नहीं हो सका। लेकिन फिर क्या हुआ, अंत में जो तत्कालीन प्रधानमंत्री थे उनका नाम था जवाहरलाल नेहरू, उन्होंने भारतीय सशस्त्र सेना को बलपूर्वक गोवा को भारत में शामिल करने का आदेश दे दिया। ठीक है, इसके बाद 18-19 दिसंबर 1961 को भारतीय सेना ने सैन्य ऑपरेशन चलाया और गोवा को सफलतापूर्वक भारत में शामिल कर लिया गया। गोवा की मुक्ति के बाद थोड़ी सी और है इसमें कि गोवा की मुक्ति के बाद 1963 में भारत की जो संसद है उसने गोवा को भारत में आधिकारिक रूप से शामिल करने के लिए 12वां संविधान संशोधन पारित किया। इसके द्वारा 12वें संविधान संशोधन के द्वारा गोवा, दमनदीप, दादर नागर हवेली को केंद्र शासित प्रदेश भी घोषित कर दिया गया। 1987 में गोवा को दमनदीप से अलग करके एक पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया गया। ठीक है, तो एक पूर्ण राज्य का दर्जा गोवा को मिला था 1987 में और 1963 में संसद ने गोवा को आधिकारिक रूप से भारत में शामिल करने के लिए 12वां संविधान संशोधन पारित किया था। तो ये है कुछ हिस्ट्री गोवा की। तो दोस्तों ये आज की न्यूज़ है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और पहली बार अगर आप इस चैनल पर आए हैं तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।